हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आज 23 सितंबर शनिवार का दिन है। ऐसे में कैसा रहने वाला है आपका दिन? आज के दिन कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से आपको ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान, इज्जत पर प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो सकती है, कार्य क्षेत्र में किस प्रकार से लाभ की प्राप्ति होंगी और किस प्रकार से धन के क्षेत्र में बढ़ोतरी कर सकते हैं, जीवन की परेशानियों से आपको किस प्रकार से छुटकारा मिलेगा, धन यश आराम में किस प्रकार से बढ़ोतरी होंगी और कार्य क्षेत्र में किस प्रकार से लाभ की प्राप्ति होने वाली है और आपके जीवन में जो पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियां हैं उन सभी से किस प्रकार से आप छुटकारा पा सकोगे और किस प्रकार से आपको बड़ी प्रसन्नता की प्राप्ति होंगी। आज आपको कौन से क्षेत्र में सावधान, सतर्क और संभल कर रहने की जरूरत होगी, आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहने वाला है, मित्रों आपको बताएंगे व्यापार, करियर, उनसे जुड़े बहुत सारे ऐसे पहलुओं के बारे में जो कि आपके आने वाले दिनों को बेहतर बनाने में काफी लाभकारी साबित होंगे। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, आपके लिए आज का दिन आपको आपके भाग्य का सहयोग मिल रहा है। आपको आपके भाग्य का सहयोग मिलने की वजह से कार्यक्षेत्र में बहुत बड़ा परिवर्तन होगा, जिनकी वजह से आपको परिवार में नई खुशियों की प्राप्ति होंगी। पारिवारिक स्थितियों में काफ़ी बड़ा सुधार होने वाला है। परिवार के लोगों का संबंध काफ़ी मधुर होंगे। व्यापार में आपको आने वाले समय में आपको सहयोगियों का सहयोग प्राप्त होने वाला है, जिससे आपको अच्छा खासा धन लाभ की प्राप्ति होंगे। इस राशि के जिन लोगों का आज बर्थडे है वे अपने दोस्तों को पार्टी देंगे और किसी काम में बड़ों की सलाह भी आपको आज मिलेगी जो आपके काम आने वाली हैं, जो आपको आपके जीवन में बड़ी सफलता दिलवाने में आपका सहयोग करेंगी। आपको आज के दिन किसी शांत जगह पर थोड़ा सा समय बिताने का मौका मिलेगा। शांत जगह पर जाकर आप अपने भविष्य को लेकर थोड़ा सा सजग हो सकते हैं, भविष्य को लेकर चिंतित हो सकते हैं। भविष्य में बनने वाली योजनाओं को आप बेहतरीन परिणाम दिलवाने के लिए प्रयास करने वाले हैं। आज के दिन बिल्डर्स को कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा, लेकिन आपको किसी भी कॉन्ट्रैक्ट पर सिग्नेचर करने से पहले उसको अच्छे से डॉक्यूमेंट्स को अच्छे से ध्यान से पढ़ना चाहिए, उसके बाद ही आपको कोई कदम उठाना चाहिए, क्योंकि आज के दिन आपके साथ छल कपट हो सकता है, कोई आपका यहाँ फायदा उठा सकता है। इसलिए आपको किसी भी डॉक्यूमेंट पर सिग्नेचर करने से पहले अच्छे से देखना होगा। परिवार में मांगलिक कार्यों की योजना बनने वाली है, जिससे कि आपको खुशी की प्राप्ति होगी। आज का दिन आपके लिए बेहतरीन अवसर और बेहतरीन परिणाम लेकर आने वाला है। सिविल इंजीनियरिंग कर रहे छात्रों को भी आज कुछ नया सीखने को मिलेगा, नया जानने को मिलेगा। कार्यक्षेत्र में अपनी काबिलियत से बेहतर परफॉर्म कर पाने में आज आप सफल रहोगे। कार्यक्षेत्र में भी आपको कोई बड़ी जिम्मेदारियां मिलने वाली हैं, जिन जिम्मेदारियों को आप आसानी से पूरा कर सकोगे। आपको बहुत अच्छी सफलता आज प्राप्त होने वाली हैं। आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल करने की जरूरत होगी, क्योंकि गुस्सा आपके बने बनाए कार्य को बिगाड़ सकता है, इसलिए आपको आपके गुस्से पर कंट्रोल करना आपके लिए जरूरी होगा। जॉब की तलाश खत्म होगी, आपको अच्छी जॉब का अवसर भी प्राप्त होगा, परंतु यह जॉब आपको आपके जीवन में, करियर में नई दिशा दे सकता है और कुछ बड़ा करने के लिए आपको प्रेरित कर सकता है, इसलिए आपको आपके जॉब पर ध्यान अडिग रखने की जरूरत होगी। आपको फिजूल के खर्च पर नियंत्रण करना होगा। फिजूल के खर्चे आपकी परेशानी की वजह बन सकते हैं। आपको फिजूल के खर्चों को कंट्रोल में लाना आपके लिए जरूरी होगा। आपकी आर्थिक स्थितियां पहले से काफी अच्छी होंगी। छात्रों का मन पढ़ाई में लगा रहेगा। छात्र अपने भविष्य को लेकर विशेष सतर्क रहेंगे और पढ़ाई को लेकर विशेष वो प्रयास करेंगे। आज के दिन आपको आपके जीवन में व्यापार के क्षेत्र से भी धनलाभ की अच्छी स्थितियां बनती हुई दिख रही हैं। धनलाभ की प्राप्ति भी आपको होने वाली है, जिससे कि आप काफी बड़ी खुशखबरी प्राप्त करोगे और किसी नए काम में आपको सहयोग मिलेगा, जिससे आपको आर्थिक लाभ मिलेगा। प्राइवेट शिक्षकों के वेतन में बढ़ोतरी होने वाली है। जो लोग प्राइवेट नौकरी करते हैं उन लोगों के भी इस समय काफ़ी नौकरी में स्थितियां अच्छी होंगी, जिससे कि आपको धन की प्राप्ति होंगी। अगर आप ऑनलाइन ट्रेनिंग की शुरुआत करने वाले हैं तो आपके लिए आज का दिन काफ़ी शुभ रहेगा। ऑनलाइन ट्रेनिंग करने के लिए भी यह समय काफ़ी बेहतरीन रहने वाला है। आपकी सलाह से किसी को फायदा हो सकता है। अगर आपसे कोई राय मांगे, कोई सलाह मांगे तो आप राय और सलाह बहुत ही सोच समझ कर दें, क्योंकि आपकी सलाह लोगों के काम आ सकती है, जो आपको आपके जीवन में बेहतरीन परिणाम दिलवाने में आपका सहयोग करेंगी और लोगों को भी सहयोग इससे काफ़ी हद तक मिलने वाला है। आपको आपके फालतू के खर्चों को कम करना होगा, तभी आपका बैंक बैलेंस बेहतरीन बना रहेगा, अच्छा बना रहेगा। क्योंकि आपको आपके जीवन में अगर सफलता की नई सीढ़ी को पाना है तो आपको खर्चों को कंट्रोल में और खर्चों को सही दिशा में करना ही पड़ेगा। आप खुद को पॉजिटिव महसूस करोगे क्योंकि आपको आपके जीवन में परिवर्तन दिखाई देने वाला है। आपके स्वभाव में लचीलापन होगा और दूसरों की बात को आप अहमियत भी देंगे, दूसरों की बातें भी आप मानने वाले हैं। लंबे के लिए आज का दिन काफी अच्छा रहने वाला है। आपको आज कोई बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। आपके घर में कोई शुभ कार्य आयोजित होगा जो आपको एक नया ऊर्जा और एक नई पहचान देने में आपकी सहायता करेगा। नए नए लोगों के साथ आपकी पहचान आज बरकरार रहेगी, जिसमें आप अपने सभी सगे संबंधियों से मिलने में सक्षम होंगे। आप दूसरों से अपने काम को निकल पा पाने में इसमें भी आप सक्षम होने वाले हैं। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।